स्टुडेंट्स, अम हाज विशार विमस करेंगे कि कमपनी का समापन क्या होता है, या वाइंडिंग अप आफ अफ कमपनी, आपको इस बात का पता है कि कमपनी एक लीगल एंटिटी होती है, एक वेधानिक संस्ता होती है जिसका कमपनी लौ के अंत्रगत निर्मान किया जात उसका अस्तित उसका एक्जिस्टेंस में कम्पनी लौके अनुसार होता है और उसका समापन भी कम्पनी लौकी प्रोविजन्स के अनुसार ही किया जासकता है किसी भी कम्पनी का समापन किसी व्यक्ति विशेस के इच्छा पर नहीं होता है बलकि कम्पनी लौके प्रोविजन के अनुसार होता है और कमपनी को धीरी धीरे समाप्त करने की प्रिक्रिया चालू करके कमपनी को भंग किया जा सकता है तो समापन की प्रिक्रिया अगर कमपनी के मेंबर चाहें और कई तरह के तरीके हैं जो बाद में डिस्कस करें हैं चाहें तो कमपनी का समापन किया जा सकत है लेकिन कमपनी का समभाआपन करने लिए एक processes को अपना जाता है उस process को अपनाने के पश्च्छाती company समभत होती है इसके हम winding up of company कहते है कमपनी के समापन से पहले समानकरपनिक्रिकी प्रक्रिया चाली होने पर एक liquidator या अवसायक न्यूक्ट किया जता है उस अवसायक का कारी होता है कि कमपनियों की संपतियां या डेटर्स से पैसा वसूल करना और क्रेड़र्स का पैमेंट करना जो लेंदार होते हैं उनका भुक्तान करना और अपने दाइतों का डिस्पोजल करना उसके पच्याती कमपनी के समापन की प्रोसेस चलू होती है अगर पैसा देने के बाद कुछ बस्ता है तो उस पैसे को इक्टी शेरहोलर्स में डिस्टिबूट करना तो ये एक कमपनी की समापन की प्रोसेस है प्रक्रिया है जो ultimately जाके कंपनी भंग होने में dissolution of company में convert हो जाती है दूसरी महत्वपूर बात यह है कि प्रक्रिया चालूप होने के वाक्ते ऑफिशियल लिक्विडेटर या अवसायक की नियोक्ति की जाती है तीसरी महत्वपूर बात यह है कि अवसायक का महत्वपूर काम होता है कि debtors से वसूली करना और creators को payment करना और excess surplus fund बचता है तो उसका redistribution करना उसका तो वो संपक्तियां दायितों का निप्टारा करने का महत्वपूर कारे करता है company का समापन यह जरूरी नहीं है कि company की दिवालिया हो जबी किया जाए या दिवालिया पन नहीं है company का समापन अपने अपने इंसॉल्वेंसी नहीं है अगर company इंसॉल्वेंट नहीं है तब भी company के सदेश्य चाहें member चाहें तो उसका समापन कर सकते हैं कंपनी को भंग करने के दोरां कंपनी का समापन करने के दोरां duration of the winding process of the company announces of the company का कंपनी का स्थित्त्य समाप्त नहीं होता है we winding up process खतम हो जाती है जब dissolution हो जाता कंपरी भंग हो जाती है उसके बाद company का स्थित्य समाप्त होता है इसलिए winding up process के अंदर को taxes वगरा due है गौर्वर्मेंट के किसी अंदर पार्टी के तो इस इस्तिति में company को पे करने पड़ते हैं winding up process जो है प्रारम होने के प्रक्रियात कम्पनी जब winding up process पूर्ण हो जाती है और सब तरगी प्रक्रियां खत्म हो जाती है उसके प्रक्रियात कम्पनी की dissolution की process चलोती है यह कम्पनी का भंग करने की प्रक्रिया चलोती है कम्पनी का भंग होने का मतलब है कि कम्पनी लौके अनुसार कम्पनी का समापन हो गया है तो भंग होना अंतिन चरण है भंग होने के पश्चाद कम्पनी का अस्तित समापन हो जाता है और company का नाम company registrar के register में से काड़ दिया जता है और उसका अस्तित ही समाप्त हो जाता है तो एक process है जिसके माध्यम से company का समापन किया जाता है अब महत्यकुन बात यह है कि company का समापन किन तरीकों से किया जा सकता है तो मेजर तो तरीके हैं कमपनी के किसी भी कमपनी को समापन करने के वो दो तरीके हैं एक तो है winding up by the tribunal और compulsory wind up कमपनी के समापन न्याज भी करन के आधेश से केज़ सकता है न्याज भी करन के आधेश की अलग परोसरस है उसमें Tribunal के आप्लिकेशन करनी पड़ती है गते सुन्वाई करता है, उसके बाद में उसको समापन के अदेश देता है तो वो एक अलक्ट प्रोसेस हैं, उसके माध्धियम से भी कंपनी का समापन किया सकता है कंपनी के कोई भी member या कोई भी process होती है, उसके definite process होती है इस process के माद दिम से company के समापन की कारिवाई की जा सकती है दूसरा महत्तपूर्ण यह है कि नयायला द्वारा आगे होगे समापन के आदिश देना और दूसरा है नयायला के सामने समापन के लिए petition फाइल करना याने किसी भी company के समापन के लिए चाहे तो कोई यक्ती जो member है company का वो एक petition या प्रातना प्रत फाइल कर सकता है और समापन के लिए और उसके लिए proper ground उसको पेश करने पड़ेंगे proper ground लेकर पेश कर दिए तो उसके बाद में उसकी एक सुनवाई होती है due process होती है उस due process के बाद में जो criminal है उस company के समापन के आदेश दे सकता है तो महत्यपुन process बात मैंने बताई कि company के समापन क्या है और company के समापन के महत्यपुन विशेष्पन क्या है Thank you